RRR. ऐसा लगता है जैसे कुछ ही दिन पहले अभी ये film रिलीज हुई थी और इसने न जाने कितने जल्दी ही बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के काफी ज्यादा रिकॉर्ड तोड़े और अभी भी मैं देखूं तो ये टॉप फाइव में शामिल है। अगर मैं आपको बता देना चाहता हूं कि डायरेक्टर जो है इसके RRR 2 के मतलब यानी कि इसके सीक्वल में पार्ट पे काम करना स्टार्ट कर चुके हैं, तो आपको शायद थोड़ी हैरानी होगी। तो चलिए जानते हैं थोड़ा विस्तार से कि क्या इसकी कहानी होने वाली है और कब तक यह film हमें देखने के लिए मिलेंगी और क्या इसमें हमें ram charan सर और जूनियर ntr सर ही देखने के लिए मिलेंगे या फिर कोई और एक्टर हमें इनमें देखने के लिए मिलने वाला है। तो प्लीज इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन कर दीजिएगा प्रेस। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक करिए और comment में जरूर मेंशन करिएगा कि आप RRR 2 के लिए कितना ज्यादा एक्साइटेड हैं। तो बताता हूं मैं आपको RRR 2 आपको कब तक देखने के लिए मिलेगी और कहां से इसकी स्टोरी स्टार्ट होगी। तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अभी कुछ ही दिनों पहले, मतलब मुश्किल से मुश्किल दो दिन पहले ही ss rajamouli सर ने, जो इस film के डायरेक्टर हैं RRR के, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है कि हम RRR 2 भी लेके आने वाले हैं और बहुत जल्द उस पर काम स्टार्ट हो जाएगा। बट दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है कि आपको बहुत ही जल्द film देखने के लिए मिल जाएगी। तो कब तक देखने के लिए मिलेगी उससे पहले जानते हैं कि क्या इसका वर्क चल रहा है। तो ऐसा ss rajamouli सर ने यह कहा है कि वो किसी भी स्क्रिप्ट को लेकर अपने फादर से डिस्कशंस ले करते हैं, उनसे थोड़ी राय लेते हैं और काफी ज्यादा हो चेंजेस भी वो करते हैं स्टोरी में अपने फादर से राय लेकर। तो ऐसा कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने फादर से इस टॉपिक पे यानी कि RRR 2 के सीक्वल, rrr के सीक्वल पे बात करनी स्टार्ट कर दी है और इसकी जो स्क्रिप्टिंग का वर्क है वह स्टार्ट हो चुका है, यानी कि इसकी जो स्टोरी है वह डिजाइन कर ली गई है, अब बस उसे पूरी तरीके से डिजाइन करना बचा है, यानी कि वेल पूरा तरीके से प्रूफ, मतलब एकदम कहे जाए तो कॉपी में उसकी लिखनी, स्क्रिप्टिंग स्टार्ट कर देनी है और इसको जो है अभी काफी टाइम लंबा लगने वाला है। दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो हम अगर अनुमान भी लगाएं तो देखिए अभी ss rajamouli सर की जो उनतीसवीं film है वो कि महेश बाबू सर के साथ है, तो उस film की अभी शूटिंग स्टार्ट नहीं हुई है। उस film की शूटिंग जब स्टार्ट होगी तो कम से कम आप डेढ़ साल लेके चलिए, उतनी तो कम से कम उस film की शूटिंग चलेगी और उस film के बाद कहीं RRR का सीक्वल की शूटिंग जो है वो स्टार्ट होने वाली है। तो अभी ये बताया जा रहा है कि इसकी जो स्टोरी होने वाली है वह जहां से एंड हुई थी RRR वहीं से आगे बढ़ती हुई हमें स्टोरी नजर आने वाली है। तो देखिए पहला सीक्वल इतना धमाल था तो सेकंड सीक्वल ऐसा उम्मीद कर सकते हैं कि बवाल होने वाला है, तो उसका इंतजार हमें थोड़ा ज्यादा करना पड़ेगा। और इसका जो स्टोरी है वह जैसे कि मैंने आपको बताया लास्ट से ही आगे बढ़ता नजर आने वाला है, कोई बहुत ज्यादा नए कैरेक्टर हमें इंट्रोड्यूस नहीं होते नजर आएंगे, बट हाँ कुछ चेंजेस कैरेक्टर्स में होंगे। जूनियर ntr सर और ram charan सर हमें देखने के लिए मिलने ही मिलने वाले हैं इन दोनों इन, इन फिल्मों में। बाकी अगर मैं आपको बताऊं कि ये film कब देखने के लिए मिलेगी तो यह film आपको 2024 में भी देखने के लिए नहीं मिलने वाली, 2025 में भी देखने के लिए नहीं मिलने वाली, 2026 में स्टार्टिंग मंथ्स में या फिर मैं कह सकता हूं फर्स्ट क्वार्टर में देखने के लिए मिल सकती है, लाइक मार्च अप्रैल तक 2026 तक का हमें इंतजार करना पड़ेगा RRR के सीक्वल के लिए, जो कि मैं कहूं तो इंतजार बिल्कुल भी जाया नहीं होने वाला है, क्योंकि ss rajamouli सर ही इस film के डायरेक्टर हैं और वही RRR 2 के मतलब सीक्वल को डायरेक्ट करने वाले हैं। तो सोचिए कितना गजब का सिनेमा हमें देखने के लिए मिलने वाला है। तो आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं प्लीज उस चीज को comment में जरूर मेंशन कर दीजिए। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।